हेलो दोस्तों, मैं पूजा आज फिर से आपके लिए एक मीठी सी रेसिपी लेकर आई हूँ, जो घर पे ही मौजूद थोड़े से सामानों से बन जाएगी। इसके लिए दूध और ब्रेड हमें घर पे ही आसानी से मिल जाएँगे और ये थोड़ी सी healthy रेसिपी भी होने वाली है, क्योंकि इसमें हम सिर्फ दो चम्मच घी का इस्तेमाल करेंगे और चीनी भी बस एक कप ही इस्तेमाल होगी। और ये दोनों ही चीज़ घर पे आसानी से मिलेंगी और बड़ी ही जल्दी ये तैयार हो जाएगी, ज़्यादा टाइम भी नहीं लेने वाला आपका। अब आपको मैं बताती हूँ कि इसके लिए हमें चाहिए क्या-क्या। तो चलो शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है दो किलो दूध। ये गाय का दूध है, आप जो भी चाहे दूध ले सकते हैं, चाहे फुल फैट लीजिए या कम फैट वाला लीजिए। अब इसको हम कढ़ाई में उबलने के लिए रख देंगे और धीरे-धीरे इसको चलाते रहेंगे ताकि दूध हमारा तली में लग ना जाए। करीब 35 से 40 मिनट बाद आप देखेंगे दूध काफ़ी रिड्यूस हो चुका है। अभी हम इसे थोड़ा सा और रिड्यूस करेंगे। करीब एक घंटे बाद हमें दूध की कंसिस्टेंसी ऐसी मिलेगी। आप देख रहे हैं ये करीब एक घंटे बाद की क्लिप है जब मैंने दूध को पकाया है और दो किलो दूध घट के करीब डेढ़ किलो रह चुका है। अब इसमें मैंने आधा कप चीनी मिलाई है यहाँ पे, सिर्फ आधा कप, ज़्यादा मिलाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि दूध में भी पहले से मिठास होती है अपनी, तो आप इसमें थोड़ी सी ही चीनी मिलाएं, ज़्यादा नहीं। अब हम इसको ठंडा होने के लिए फ्रिज में रख देंगे। आप रात भर के लिए भी रख सकते हैं, मैंने दो घंटे के लिए रखा था क्योंकि फ्रिज में जाने के बाद हमारी रबड़ी थोड़ी सी और गाढ़ी हो जाएगी। अब यहाँ पे मैंने इसमें छोटी इलायची का पाउडर मिलाया है। अगर आपको टेस्ट अच्छा लगता है तो ज़रूर मिलाइए, ना अच्छा लगता हो तो मत मिलाइए। अब इसको हम रात भर रख देंगे फ्रिज में। अब हम जब इसको निकालेंगे अगले दिन तो आप देख रहे हो कि हमारी ये लच्छेदार रबड़ी तैयार हुई है। अब आप चाहें तो इसको इस तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो विस्कर से आप इसको थोड़ा चला सकते हैं जिससे हमारी रबड़ी स्मूथ हो जाएगी। मैंने मिक्सर का इस्तेमाल किया था। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारे पास ब्रेड्स हैं उसके हम किनारे काट लेंगे और उनको मनचाहे आकार में काट के हल्का सा हम यहाँ पे पैन में रख के उनको सेकेंगे। गोल्डन ब्राउन करना है हमें, इन्हें जलाना नहीं है, थोड़ा सा हल्का सा गोल्डन ब्राउन करना है। और आप देख रहे हो मैंने सिर्फ एक चम्मच घी का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो किसी भी शेप में आप अपने ब्रेड्स को काट सकते हैं और यहाँ पे आप अगर चाहें तो अपने ब्रेड्स को डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन डीप फ्राई करने से ब्रेड बहुत ज़्यादा घी ऑब्जर्व कर लेते हैं जो हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता। तो इसलिए यहाँ पे मैंने सिर्फ एक चम्मच घी का इस्तेमाल किया है और ब्रेड हमारे उसी में ही काफ़ी अच्छे क्रंची हो गए हैं। आपको बहुत ही धीमी आंच पे उसको सेकना है। अब हम क्या करेंगे कि हम अपनी ब्रेड रबड़ी को असेंबल कर लेते हैं। ये मैंने यहाँ पे शुगर सिरप बनाया है, जिसके लिए मैंने एक भाग मीठा और एक भाग ही पानी का इस्तेमाल किया है। आप यहाँ पे इसका कलर देख रहे हो, डार्क कलर का है क्योंकि इसको मैंने चीनी से नहीं खांड से बनाया है। जो देसी खांड होती है ना, उसका इस्तेमाल किया है मैंने, वो थोड़ी सी और healthy होती है इसलिए। अब हम इसको एक एक टुकड़े को उठाएंगे ब्रेड के और उसको शुगर सिरप में डिप करके बस एक दो सेकंड के लिए ही और अपनी प्लेट में अरेंज करेंगे। अब इसके ऊपर हम अपनी रबड़ी डालेंगे। इस रबड़ी को मैंने मिक्सर जार में मिला लिया था, जिससे ये बहुत ही स्मूथ हो गई है और थोड़ी गाढ़ी भी हो गई है। अब ये लच्छेदार रबड़ी नहीं रही है, अब ये सिंपल गाढ़ी रबड़ी हो गई है। इससे हम अपने ब्रेड्स को अच्छी तरह से कवर करेंगे खूब अच्छे से, ताकि रबड़ी ब्रेड के अंदर तक चली जाए। इसके ऊपर मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स डाले हैं, जिसमें मैंने लिए हैं बादाम और किशमिश। आप अपने मनचाहे ड्राई फ्रूट भी इसके ऊपर डाल सकते हैं और अगर ना डालना चाहें तो ये आप कम्प्लीटली स्किप भी कर सकते हैं। बाकी ड्राई फ्रूट से इसका स्वाद थोड़ा बढ़ तो जाता है। अब हम इसको करीब एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे, जिससे हमारी ये ब्रेड रबड़ी ठंडी भी हो जाएगी और जो ब्रेड्स हैं उनमें अच्छी तरह से रबड़ी अंदर तक एब्जॉर्ब भी हो जाएगी। उससे वो खाने में और भी ज़्यादा सॉफ्ट लगेंगे और टेस्ट तो इसका बढ़ ही जाएगा गारंटी से। अब आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो अगर तो प्लीज़ इसको एक लाइक दीजिएगा, मेरे वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much for watching.